हेलो बच्चों, आज हम इस वीडियो में कक्षा सात की हिंदी पुस्तिका ज्ञान सागर का पांचवा अध्याय पढ़ेंगे। पाठ का नाम है राजू का सपना। इस पाठ के लेखक हैं डॉक्टर श्रीमती कमलेश। पाठ में राजू नाम का एक लड़का है जो बारह वर्ष का है। उसके पिताजी का, पापा का जो है ट्रांसफ़र हो जाता है। काम के सिलसिले में एक अपने शहर को छोड़कर दूसरे शहर को जाते हैं और इस तरह वो राजू जो है अपने सारे परिवार के साथ दिल्ली शहर में एक नए मकान में आ जाता है। पहले तो वो छोटे से शहर में रहता था, पर्वतीय मतलब पहाड़ी क्षेत्र में जो है वो रहता था। उसके बाद जब वो नए शहर में आया तो नए शहर दिल्ली में आया। दिल्ली जो था बड़ा शहर था, तो उसे अपने पुरानी जगह और इस नए जगह में काफ़ी कुछ अंतर दिखा और बहुत सारी इसे परेशानियाँ भी झेलनी पड़ी, क्योंकि जब अचानक से नई जगह पे आप भी जाओगे ना कभी भी तो बहुत सारी परेशानियाँ, बहुत सारे क्योंकि आपका पुराना कुछ भी नहीं रहता है। नया जगह में आपको सब कुछ नए सिरे से शुरू करना पड़ता है। यही बात राजू के साथ भी होती है। वो पिता के साथ तो नया शहर में आ जाता है, लेकिन यहाँ एडजस्ट करना उसके लिए थोड़ा मुश्किल होता है। धीरे धीरे बल्कि एडजस्ट कर जाता है। तो उसी से संबंधित इस पाठ में कहानी है कि कैसे उसे नए शहर में क्या क्या परेशानियाँ आती है और उसका सामना वो किस तरह से करता है, क्योंकि छोटा बच्चा है। तो शुरू करते हैं। बारह वर्षीय राजू अपने परिवार के साथ कुछ दिन पहले ही दिल्ली शहर में अपने नए मकान में आ जाता है। वह एक नए छोटे शहर से में रहता था। वह शहर पर्वतीय प्रदेश में था, इट मीन्स वही पहाड़ी क्षेत्र में था। वहाँ निर्मल जल की धारा बहती थी। सड़कों और मकानों के बीच चिनार के घने घने वृक्ष थे। इधर खिले सुंदर पुष्पों की हर समय सुगंध आती रहती थी। जब कभी बादल नीचे उतर आते तो कोहरा छाने से ऐसा प्रतीत होता कि परियों के देश में आ गए हों। ऐसे वातावरण में बारह वर्षीय वर्ष व्यतीत करने के पश्चात दिल्ली शहर में आकर राजू को न भाया। तो आप हिल स्टेशन ऐसे भी बहुत सुहावने होते हैं। पहाड़ी जगह कहीं भी जाओगे तो वहाँ बादल और प्रकृति का इतना मनोरम दृश्य रहता है कि एकदम अद्भुत सी छटा हर वक्त छाई रहती है। तो ये सब दृश्य से एक इतने रोमांचिक जगह से जब बच्चा नया शहर में एकदम अजीब, तो उसे अजीब सा रिएक्ट होता है तो वो उसको अच्छा नहीं लगता है।
दिल्ली की सड़कों पर किनारे लगे हुए गिने चुने वृक्ष राजू को अपनी करुण कथा कहते। उद्यानों से इधर उधर थोड़ी सी बची हुई घास भी जो राजू को दया की याचना करती थी। फूलों की जगह राजू के को दिल्ली में कूड़े के ढेर नज़र आते थे। तो इस तरह से जो है राजू एक बहुत ही सुंदर दृश्य से उभर कर नए दृश्य को बहुत ही उसे बुरा लग रहा था, क्योंकि हिल स्टेशन जो है, पहाड़ी क्षेत्र जो भी है, वहाँ प्रकृति की अद्भुत निराली सी छटा रहती है। वहाँ के पेड़ पौधे वहाँ का वातावरण, वहाँ के बादल, हवाएँ, सब कुछ अजीब सी सभी में अजीब सी रौनक रहती है। वहीं दिल्ली जो है वो भीड़ भाड़ वाला इलाका है। दिल्ली भारत की का कैपिटल भी है तो बहुत भीड़ भाड़ वाला इलाका भी है। तो यहाँ उतनी सारी सादगी और प्रकृति, उतना निर्मल प्रकृति का भी दृश्य नहीं दिखाई पड़ता है, जैसा कि राजू को भी दिखता है। इस इतना सब राजू को सहना पड़ता, परंतु इसके अतिरिक्त उसके पास कोई चारा भी नहीं था। उसके पिता का ऊनी वस्त्रों का व्यापार था। काम अधिक होने से तथा मुनीम के वृद्ध हो जाने की से राजू के पिता को सब परिवार दिल्ली आना पड़ा। उन्होंने एक बड़ा मकान जिसमें छोटा सा बगीचा भी था ले लिया, लेकिन घर के बाहर जाते ही सड़क पर अस्वच्छता, शोर, जगह जगह भीड़ थी। बाहर हरियाली न होने के कारण राजू उदास हो जाता था। राजू एक सहनशील बालक था, उसने समय और स्थिति के अनुसार रहना सीख लिया। शीघ्र ही उसका दाखिला एक अच्छे विद्यालय में भी हो गया। वह मन लगाकर पढ़ता था। पढ़ाई के अतिरिक्त वह बगीचों में रोज थोड़ी देर घूमता था। कभी वहाँ किसी पौधे में पानी डालता, कभी सूखे पत्ते साफ कर देता, क्योंकि राजू जो था वो जिस शहर से आया था वहाँ की जो प्रकृति थी वो तो अद्भुत छटा बिखेरती ही थी, साथ ही वहाँ की जितनी भी चीज़ें थी, पेड़ पौधे, सड़क, जो भी चीज़ थी, उन सब में एक अजीब सी सुगंध थी। लेकिन दिल्ली जो था एक भीड़ भाड़ वाला जगह था, इसलिए वो सारा दृश्य उसे यहाँ नहीं दिखाई पड़ता था, जिससे उसे अच्छा नहीं लगता था। तो एक दिन विद्यालय में अध्यापिका ने विद्यार्थियों से प्रश्न किया, तुम्हें कौन सी चीज़ प्रिय है? तो इस बात में विद्यार्थियों ने सब कुछ कुछ जवाब दिया। कोई कहता खिलौना, कोई कहता आइसक्रीम, कोई कहता चॉकलेट, लेकिन राजू जो है वो कहता कि मुझे बाग बगीचे, पेड़ पौधे और फूल अच्छे लगते हैं, उनमें खेलते हुए पक्षी, गाती हुई कोयल मुझे प्रिय है। ऐसा सुनते ही न जाने क्यों सारे विद्यार्थी हंसने लगे, परंतु राजू का उत्तर सुनकर अध्यापिका बहुत प्रसन्न हुई, क्योंकि सभी बच्चे बच्चे जो भी रहते हैं उन्हें खाने पीने की चीज़ें, खिलौने, कपड़े ये सब अच्छे लगते हैं, लेकिन राजू जो था उन सबसे बहुत ही विपरीत था। उसे तो बस प्रकृति की चीज़ें ही अच्छी लगती थी। तो वह वही जवाब देता है। रात को सोने से पहले भी वह अपने सहपाठियों के हंसने के विषय में सोचता। थका होने के कारण शीघ्र ही नींद आ गई। सपने में उसने देखा कि एक उसके नए घर के पीछे एक पेड़ है। उसने उससे कहा कि राजू तुम बहुत अच्छे हो।
आज तुम्हारे द्वारा दिए गए उत्तर से तुम्हारे भिन्न प्रभाव, निर्मल हृदय और वनस्पति जगत के प्रति सद्भावना का पता चलता है। इससे पहले इस घर में बहुत बुरे लोग रहते थे। मैं उन्हें छाया देता था, शीतल हवा दे का वेग देता, रोक कर उन्हें आराम पहुंचाता था। बसंत ऋतु में फूल और फल देता था। बच्चे मुझ पर चढ़कर खेलते थे। पक्षी भी मुझमें घोंसला बनाकर अपने मधुर गीत गाकर घर में रहने वाले लोगों को सुख देते थे। इस सब पर भी वे लोग हम हमसे, मुझसे जो है दुर्व्यवहार करते, मेरी शाखाएँ काट लेते और जला देते, फूलों पर पैरों तले रौंद देते, जिससे मुझे बहुत दुख पहुँचता था। अंत में इस मकान में जाने से पहले वे मेरे पूरे तन को काट कर लकड़हारे को बेच गए। अब केवल तुम ही मेरे प्राण बचा सकते हो। यदि तुम रोज मुझे कटे हुए तने को चारों ओर पानी सींचोगे तो मैं फिर से हरा भरा हो जाऊँगा। मेरी मेरी यह तुमसे प्रार्थना है। प्रातःकाल जब राजू उठता है तो उस घर के पीछे वो जाकर देखने की कोशिश करता है तो उसे सच में कटे हुए पेड़ दिखते हैं, जिसका तना पूरा कटा हुआ है। यह देख कर राजू को सपने की सारी बातें याद आती हैं और वो तुरंत उसी समय क्या करता है कि पाइप निकालता है और उसमें पानी पटाता है, फिर अपने माली से कहकर उसमें खाद भी डलवा देता है। कुछ ही दिन व्यतीत होते हैं कि पेड़ के तने में सचमुच एक हरी भरी डाली निकल आई। देखते ही देखते तना एक घना वृक्ष बन गया। बसंत ऋतु आई, बाग में बहार आ गई। राजू का जन्मदिन आने वाला था। अब वह तेरह वर्ष का होने वाला था। जन्मदिन वाली सुबह राजू पेड़ में पानी डालने गया तो यह क्या, वहाँ सुंदर पीले फूल लटक रहे थे। राजू खुशी से झूम उठा। उसने देखा कि पेड़ पर कई पक्षी बैठे हुए थे, उनमें से कुछ चिड़ियाँ चहचहा रही थी, मानो राजू को जन्मदिन की बधाइयाँ दे रही हो। राजू को अपने सुंदर कार्य पर का फल उसके जन्मदिन में उपहार के रूप में मिल जाता है। तो इस तरह से राजू का सपना ये पाठ यहीं समाप्त होता है। इस पाठ में लेखक ने प्रकृति से संबंधित और उसके व्यवहार, उसके साथ कैसा व्यवहार किया जाए, उसके कैसे देखभाल की है और एक बच्चा भी इस बात को समझता है, इसे बताने का प्रयास किया है। तो प्रकृति हमारे बहुत ही अच्छे फ्रेंड है, बहुत ही अच्छे दोस्त है। फ्रेंड जो है वो हर समय साथ नहीं देता, लेकिन प्रकृति की सारी चीज़ें जो हैं वो हर वक्त हर समय सोते जागते आपका साथ देती है। अतः इससे दोस्ती करना बहुत ही अच्छा है और इसका इसके साथ अच्छा व्यवहार करना भी अच्छी बातें हैं। तो इस तरह से इस पाठ की ये पाठ का एक्सप्लेनेशन यहीं समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।